नमस्कार, Prime Time में आज पोस्टर। Uttar Pradesh में विधानसभा चुनाव 2017 में है, लेकिन उससे पहले congress का एक पोस्टर चर्चा में आ गया है। पोस्टर में rahul gandhi को जन रक्षक के तौर पर दिखाया गया है। फिल्म सिंघम में अजय देवगन स्टाइल में rahul gandhi Uttar Pradesh के गोरखपुर में पोस्टर लगा हुआ है। पोस्टर में राहुल समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और बीजेपी को चुनौती दे रहे हैं। पोस्टर में 27 सालों के अत्याचार को मिटाने का दावा भी किया जा रहा है। तो क्या rahul gandhi यूपी में सीएम पद के लिए congress का चेहरा बन सकते हैं? सूत्रों की माने तो इस बार congress के लिए काम कर रहे रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने यूपी में राहुल को चेहरा बनाने की वकालत की है। खबरों के मुताबिक प्रशांत की नजर में राहुल पहले नंबर पर, प्रियंका गांधी दूसरी और शीला दीक्षित तीसरी पसंद है। जानकारों के मुताबिक congress के शीर्ष नेतृत्व को भी यूपी में अपनी घटती साख का अंदाजा है। ऐसे में राहुल और प्रियंका को तुरप के पत्ते की तरह इस्तेमाल करने की चर्चा कई सालों से चल रही है। लेकिन congress नेता मधुसूदन मिस्त्री का कहना है कि राहुल और प्रियंका पीएम बनेंगे, ना कि यूपी के सीएम। NDTV ने आज जब rahul gandhi से इस पर सवाल किया तो उन्होंने कहा, मुझे क्या पता, आप ही लोग चलाते हैं, आप ही लोग जानो। प्रशांत किशोर ने 2014 लोकसभा चुनावों में नरेंद्र मोदी की प्रचार अभियान को संभाला था। पिछले साल बिहार चुनावों में नीतीश कुमार के प्रचार की कमान भी संभाली। इस साल congress के लिए पंजाब की देखरेख कर रहे हैं, साथ ही Uttar Pradesh की भी। हालांकि कहा यह भी जा रहा है कि वे अमेठी और रायबरेली नहीं जाएंगे क्योंकि यहां पर प्रियंका गांधी ने काम ठीक तरीके से संभाला हुआ है। दूसरी तरफ यह भी कहा जा रहा है कि ये पोस्टर बीजेपी के उस पोस्टर के जवाब में है जिसमें बीजेपी के नए राज्य प्रमुख केशव प्रसाद मौर्य को कृष्ण भगवान के रूप में दिखाया गया है। वाराणसी में लगे इस पोस्टर में Uttar Pradesh को द्रौपदी की तरह दर्शाया गया है, जिसमें rahul gandhi, mayawati और akhilesh yadav कौरव बने हुए हैं। तो पोस्टर बहुजन समाज पार्टी की तरफ से भी आया है। mayawati काली मां के रूप में दिखाया गया उन्हें। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का सर वो एक हाथ में पकड़े हुए हैं। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत पैरों तले हैं। प्रधानमंत्री मोदी भी पोस्टर में नजर आ रहे हैं। तो क्या congress की जमीनी तैयारी अब भी कमजोर है? हाल में जिला पंचायत चुनावों में 3112 जगहों पर congress ने सिर्फ एक उम्मीदवार ही मैदान में उतारे, जिनमें से जीते सिर्फ इक्यासी। तो क्या पार्टी में नई जान फूंकने की ये कोशिश कारगर रहेगी? क्या गोरखपुर का पोस्टर Uttar Pradesh की शतरंज में नई चाल है? देश को आठ प्रधानमंत्री देने वाले इस राज्य को ही नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद की दावेदारी के लिए चुना था। वे चुनाव जीते थे बनारस से। तो पीएम से पहले सीएम बनने की रणनीति क्या राहुल को रास आएगी?
यही हम आज चर्चा करेंगे Prime Time में और ख़ास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं भारतेंद्र सिंह, सांसद BJP, Vinod Sharma political editor Hindustan Times हमारे साथ हैं, शरद प्रधान वरिष्ठ पत्रकार Uttar Pradesh से हम लखनऊ से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, पीएल पुनिया जी सांसद congress, सुधीन्द्र भदौरिया नेता बीएसपी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। सबसे पहले पीएल पुनिया आप ही के पास आऊंगी। पुनिया जी, जो ये poster है, congress इसे वहां पर यूपी में किस नजर से देख रही है?
देखिए, इसका जो पूरी बहस है उसका कोई आधार नहीं है। राहुल जी का जो poster बनाया है वो चुनाव आ रहा है 2017 में, हर पार्टी के कार्यकर्ता अपने अपने अंदाज में वो इस तरह की हरकतें किया करते हैं। इसमें congress पार्टी का ना कोई समर्थन है, ना congress पार्टी का हाथ है, और वो केवल वहां के लोगों ने अगर किया है तो वो उन्हीं के, उन्हीं के स्तर की बात है। और ये आ,
पुनिया जी, आप कैसे कह सकते हैं आधार नहीं है, एक poster है, congress के कार्यकर्ताओं का क्या ये भाव है? इसको भी आप इसको इनकार करेंगे इससे भी आप?
देखिए, देखिए, अगर एक कोई कार्यकर्ता अपना भाव रख के वो इस तरह का poster लगा देता है तो वो सारे प्रदेश भर के कार्यकर्ताओं का भाव नहीं हो जाता। कोई किस अपने अंदाज से प्रचार करता है, कोई किसी अंदाज से प्रचार करता है, और उस प्रतिक्रिया में जो कि भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष को का poster छपा था, उसकी प्रतिक्रिया में हो सकता है उन्होंने किया हो। और ये तो जगह जगह बाकी आपने खुद ही बताया, बहुजन समाज पार्टी की
नहीं पुनिया जी, क्या आप, आप नहीं मानते कि जो rahul gandhi हैं वो नई जान फूकेंगे Uttar Pradesh में इस बारी चुनावों में? क्या आप इस बात से इनकार करते हैं?
रा, रा, rahul gandhi जी तो हैं ही, वो तो रहेंगे ही, लेकिन जो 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 जिस तरह से देखिए दरकिनार करने के, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि इसमें congress पार्टी का ना कोई समर्थन है, ना उसकी तरफ से ये लगाया गया है।
तो फिर आप इनकार क्यों कर रहे हैं poster से? आप इसे दरकिनार क्यों कर रहे हैं?
ये एक कोई इंडिविजुअल कार्यकर्ता ने लगाया है, अपने हिसाब से अपने भाव प्रकट किए हैं, तो वो उन्होंने अपने स्तर पर किया है। कोई पार्टी की तरफ से इस तरह का प्रचार कंपेन लॉन्च किया हो, इस तरह का नहीं है। ये पूरी तरह से गलत है।
क्या पुनिया जी, congress हिचकिचा भी रही है लेकिन चाह भी रही है, क्या इसको ये भी माना जाए?
इस तरह
क्योंकि rahul gandhi का सवाल है, वो देश पीएम पद की दावेदारी के लिए हैं, लेकिन चाहती भी है कि वो नई जान फूकें।
देखिए, देखिए हम हमारी रणनीति, हमारा प्रचार कोई इस तरह के इस तरह के poster से नहीं है। ये हमारा संगठन पूरा नीचे से बूथ लेवल से और प्रदेश स्तर पर मजबूती के साथ काम कर रहा है, और वो आ, आगे तेजी से बढ़ रहा है और वो हम जीतेंगे, हर हालत में जीतेंगे। ये आप दूसरे लोग बहुत इत्मीनान से बैठे हुए हैं कि भाई हमारी तो सरकार बनी रही है, हमें हमें तो कोई चुनौती नहीं है, लेकिन वो धरे रह जाएँगे। congress पार्टी के जिस तरह से काम चल रहा है, जिस तरह से बूथ, और जो आप कह रहे हैं कि पंचायतों के चुनाव में, पंचायतों के चुनाव ये पार्टी के सिंबल के आधार पर नहीं होता है, वो कोई समर्थन किसी ने दिया, किसी ने समर्थन नहीं दिया, कोई इंडिपेंडेंट लड़ता है, इस तरह से सब होता है।
ठीक, आ, आप उसके जवाब में मैं आऊँगी। जी जी भदौरिया जी, आपसे congress की तरफ से जो ये poster आया, आ, क्या बहुजन समाज पार्टी में कुछ चिंताएं हैं कि अपने जो शीर्ष चेहरा है अगर उसको ही यूपी में उतार देंगे, क्या इससे कुछ परेशानी होगी?
देखिए, हमें जब हम किसी राजनीतिक इस तरह की बहस में हम देखते हैं, सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि उस व्यक्ति के अंदर वहां की पृष्ठभूमि में उनकी साख क्या है। Uttar Pradesh में बहन mayawati जी चार चार बार मुख्यमंत्री रहीं और उन चार बारों के अंदर उन्होंने एक साख कायम की है कि उनके समय में गुंडा राज नहीं होता है, उनके समय में दंगा राज नहीं होता है, जैसा मुजफ्फरनगर में हुआ, जैसे यहाँ पर दादरी में हुआ, जैसे Uttar Pradesh में 200 से ज्यादा दंगे हुए हैं akhilesh yadav के रहते हुए। और जहां तक महिलाओं की सुरक्षा का प्रश्न है, मुलायम सिंह जी ने भी कहा बलात्कार तो ये तो छोटी मोटी चीज है, लड़के हैं, गलती हो जाया करती है। तो Uttar Pradesh में महिलाओं के अंदर असुरक्षा का भाव, दलितों में असुरक्षा का भाव और किसान जिस बड़ी संख्या में पलायन कर रहे हैं बुंदेलखंड से लेके Uttar Pradesh के तमाम जिलों से, बंबई, दिल्ली, पंजाब, अन्य जगहों पर, क्योंकि 50 जिलों में सूखा है, इसलिए बहन mayawati जी को
भदौरिया जी, इसमें mayawati के लिए, mayawati जी के लिए खास कहा गया है कि घोटालों में लिप्त भ्रष्ट बताया गया उन्हें इस poster में। क्या जो ये जिस तमाम नेता जी जी
अच्छा, मैं आपको बतला दूं, मैं अब आपको बता दूं, वो लोग बता रहे हैं जो लोग अब जहां तक टू जी, सी जी, कोलगेट, जीजा जी, मैं देखिए मुझसे कहलवाइए मत, भ्रष्टाचार के अंदर येदियुरप्पा रहे हों या फिर बीजेपी के तमाम लोग रहे हों, समाजवादी पार्टी के बारे में भी आप कहलाएंगे तो कहेंगे कि लीजिए हम उन्हीं पर चार्ज इस तरह का लगा रहे हैं।
हम्म हम्म
सबके बारे में इसीलिए अभी जितने भी सर्वेज आए हैं उन्होंने कहा, मैं ये नहीं कह रहा हूं, सब लोग कह रहे हैं कि Uttar Pradesh में स्पष्ट बहुमत बहुजन समाज पार्टी को मिलेगा।
हम्म ठीक है,
बहन mayawati जी का लोग बेताबी से प्रतीक्षा कर रहे हैं कि Uttar Pradesh की कमान वो संभालें और कानून व्यवस्था कायम करें और फिर Uttar Pradesh में जिस तरह का विकास दर 9 प्रतिशत था जब वो मुख्यमंत्री थी, फिर से कायम करें।
ठीक जी। भारतेंदु जी आपसे जी भदौरिया जी जी जी
इसके लिए बहन mayawati जी के लिए लोगों के अंदर स्वागत भाव है।
ठीक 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 है। भारतेंदु जी, जो ये poster आया है, बीजेपी इसे कैसे ले रही है?
आ, मैं पीएल पुनिया साहब से बिल्कुल सहमत हूँ। poster कार्यकर्ता लगाते हैं, poster लगाने पे कोई रोक टोक नहीं है। आ, कोई भी लगा सकता है, किसी भी रूप में लगा सकता है। आ, मैं पूरे विश्वास से कह सकता हूँ क्योंकि मैं केशव प्रसाद मौर्य जी को, हमारे न, जो नए प्रदेश अध्यक्ष हैं, उन्हें अच्छी तरह से जानता हूँ और इस प्रकार का poster लगाने से पहले उनसे अनुमति नहीं ली गई है और वो निश्चित रूप से अपने आप को कृष्ण भगवान के रूप में नहीं देखते हैं।
हम्म, तो आपका मतलब ये,
और क्योंकि मैं अपनी पार्टी के बारे में ये कह सकता हूं तो मैं निश्चित रूप से बीएसपी और congress के बारे में भी ये कह सकता हूं। आ, हमारी चर्चा सार्थक हो, हम कुछ किसी अच्छे विश्लेषण पर पहुंचे और आपस पर ऐसे आरोप प्रत्यारोप ना लगाएं। आ, तो ये इन posters का कोई महत्व नहीं है, खास तौर से इस समय पे।
पर भारती भारती जो posters लगे हैं तमाम पार्टियों की तरफ से, उसमें तो आरोप प्रत्यारोप ही है। और ये आरोप प्रत्यारोप आप कह रहे हैं ना लगे, हर जगह जब हमारे नेता मिलते हैं ये आरोप प्रत्यारोप ही मिलते हैं, लेकिन एक व्यंग के तौर पर हल्के तरीके से posters में भी वही कहा जाता है जो नेताओं के मन में हम जोर जोर से कहते हुए सुन लेते हैं।
बहस के लिए कह रहे हैं।
तो एक तरह से जो ये congress का poster आया है, कहा जा रहा है जवाब में है जो बीजेपी का poster आया था। बीजेपी में कृष्ण भगवान पौराणिक काल में चले गए थे, तो इसमें जो नया जो यूथ को अपील करते हुए सिंघम की तरह या किसी एक्शन हीरो की तरह दिखाया गया rahul gandhi को।
मेरे ख्याल से सच तो ये है साहब कि अ, अगर rahul gandhi चाहते और मनमोहन सिंह जी ने ये कहा भी था कि वो अपना त्याग पत्र दे देंगे और rahul gandhi प्रधानमंत्री बन सकते थे, मगर उन्होंने कभी भी जिम्मेदारी नहीं स्वीकारी है। वो हमेशा जिम्मेदारी से बचे हैं और ये तो एक बहुत बड़ी चुनौती है। congress जो कि आज दस प्रतिशत से कम है, भारतीय यूपी में दस प्रतिशत से कम पे आ गई है। अगर हम विधायकों की संख्या देखें, अगर हम एमपीज की संख्या देखें तो बहुत कम है। इस यहाँ पर आके इतने, इतनी बड़ी चुनौती स्वीकारना तो बहुत बड़ी बात है। उनमें थाली परोसी परासी मिल रही थी प्रधानमंत्री पद की, उन्होंने वो तक नहीं स्वीकारी। वो जो चाहे मंत्री पद चाहते, यूपीए वन या यूपीए टू में, वो उनके लिए खुला था, उन्होंने कभी भी नहीं स्वीकारा। तो मेरे ख्याल उनके, उन, उनके अंदर ये दम नहीं है कि वो किसी भी जिम्मेदारी या चुनौती को अपने सर पर लेके स्वीकारें और उसे निभाएं। आज तक तो उन्होंने ऐसा करा नहीं है। यदि वो करते हैं तो लोकतंत्र है, स्वागत है उनका। पढ़े लिखे सुशिक्षित अच्छे परिवार के युवक हैं, तो हम तो स्वागत करेंगे।
नहीं, क्या आपको लगता है, नहीं नहीं, rahul gandhi में भी वो बदलाव आया जो 54 दिन का, 54 दिन का जो उनका सबैटिकल था। पहले वो गठबंधन में नहीं जाते थे, फिर आपने देखा वो महागठबंधन हो गया अब बिहार में और पश्चिम बंगाल में भी आप देख रहे हैं। तो बहरहाल ये बदलाव को भी हम समझेंगे, लेकिन विनोद जी आपसे, भले ही बहुत हल्का लगे कि हम पोस्टर्स को डिस्कस करें, लेकिन आज जिस तरह से पोस्टर्स सामने आया और जो मैं न्यूज़ रूम में एक तरफ से देख रही थी, सब कमेंट कर रहे थे पोस्टर्स के ऊपर और तमाम और पुराने जो पोस्टर्स हमने जिक्र किया उसका क्या मैसेज क्या दे रहा है ये पोस्टर। कहा जा रहा है कि जो प्रशांत किशोर हैं, जो एक, एक तरह से अगुवाई कर रहे हैं, जो पूरा वहाँ पे जो स्ट्रैटेजी उसको स्ट्रैटेजाइज कर रहे हैं अगले चुनावों की, एक तरह से उनकी सोच है, वो चाहते हैं कि राहुल या तो प्रियंका या फिर शीला जी वो एक सीएम पद का चेहरा बने।
देखिए, पोस्टर जो होता है ना, कई बार इम्पोस्टर लगाते हैं। इम्पोस्टर अंग्रेजी में बोलते हैं उन लोगों को जो आ, क्या बताऊं, अंग्रेजी में उन लोगों को बोलते हैं जो लोग स्ट्रेट बात नहीं करते हैं, ठीक बात नहीं करते।
किसी और की तरह, हाँ बिल्कुल।
तो ये ये, ये पोस्टर किस इम्पोस्टर ने लगाया और गोरखपुर में क्यों?
नकल कर।
अगर rahul gandhi, प्रियंका गांधी या कोई और भी congress का नेता बहुत भरकस मेहनत करके अपना प्रभुत्व जमा ले यूपी में, गोरखपुर में नहीं जमा सकता, ये मेरा मानना है।
बिल्कुल।
बिल्कुल सही।
तो अगर ये पोस्टर गोरखपुर में लगा है, गोरखपुर की जगह इसको वहां लगना चाहिए जहाँ mayawati जी का प्रभुत्व है, जहां पर भाजपा का, भाजपा का तो गोरखपुर में है, भाजपा का नहीं है, भा, नहीं, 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 भाजपा का नहीं है, लेकिन वहां के जो महंत है उनका है।
भाजपा का ही है, कई बरसों से भाजपा का है, ये सांसद का है जी।
हाँ, वो महंत उनसे जुदा भी हो जाएंगे तो वहां जीत जाएंगे, ये बात आप मानेंगे इस बात को?
नहीं, मगर वो जुदा होते ही नहीं है कभी तो
नहीं, उनकी तो
नहीं नहीं, वो
हमने तो
अपनी अलग से भी एक सेना है, उनकी तो अपनी अलग से एक पूरी पार्टी भी थी रही है।
आप होते नहीं, होने वाले थे वो बीस बार, बीस, बीस बार, बीस, बीच में बहुत कुछ ऐसा हुआ है सर।
हाँ जी।
तो हम लोग यहाँ पर ईमानदारी से बात करें, मैं ईमानदारी से बात कर रहा हूँ। देखिए 1989 में
तो आपका मतलब ये है, ये ये आशय कहना कि किसी इम्पोस्टर ने, किसी जो गलत भाव से किसी ने लगाया गया है, तो इससे क्या इस पोस्टर से ठेस पहुंच रही है congress को?
नहीं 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 नहीं, देखिए मैं, मेरी बात सुनिए, मैं किसी एक राह पे चल रहा हूं और आप कोई और बात कह रहे हैं जो मेरे मिजाज की बात नहीं है। अभी आपने कहा कि rahul gandhi रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहते, तो rahul gandhi अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहते तो उनके पोस्टर गोरखपुर में क्यों लगेंगे?
ये
नहीं, आप मुझे बताइए उन्होंने कब रिस्पॉन्सिबिलिटी स्वीकारी है, उन्होंने कब मंत्री पद स्वीकारा है, उन्होंने कब कोई भी चुनौती को सीरियसली लिया है और स्वीकारा है और उससे लड़ा है।
जा नहीं सर, उस वो सर, सर वो डिफरेंट डिबेट सर, मैं आपको अभी जवाब दे, अभी वो जवाब देता हूँ, बड़ा इत्मीनान से आपको जवाब दूंगा। 89 में, और यहाँ मेरा दोस्त बैठा हुआ है लखनऊ वाला शरद प्रधान, 89 में सोनिया गांधी का जन्मदिन मनाया गया था और congress को दूर दराज से खबर नहीं थी कि सोनिया गांधी का वह जन्मदिन मनाया गया।
शरद प्रधान,
राजीव गांधी उस वक्त थे, राजनीति में होता है,
मिसकम्युनिकेशन
राजनीति में होता है कि आप कुछ ऐसा कर गुजरे हैं कि दूसरे आदमी का जो मैसेज है वो कहीं राह में अटक जाए, खत्म हो जाए। तो ये जो पोस्टर होते हैं ना, इन पे हम लोग इनसे ज्यादा मोहब्बत नहीं करते। हम लोग जो हवा में पत्ते उड़ रहे होते हैं उनको पढ़ते हैं और उनके हिसाब से आंकलन करते हैं।
जी।
मेरी आपसे गुजारिश ये है कि गोरखपुर में, माजरत से कहता हूं, बहुत इज्जत से कहता हूं, अगर मोदी जी अपना भी पोस्टर लगा देंगे ना तो वहां से जीत नहीं सकते। वहां से वही जीतेगा जो गोरखपुर से कई बरसों से जीत रहा है। और भारतीय जनता पार्टी को भी उस आदमी के साथ दोस्ती करनी पड़ी जब वो गुस्से में आ गया या रूठ गया या कोई और बात कह दी उसने। कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसी इस देश में ऐसी हैं जो
मुझे याद है 2014 के चुनावों में मैं वहाँ पे गई थी, उन behenji से मिली थी, इंटरव्यू हमने लिया था और फिर वहाँ पर ये था कि जो कैंपेन के लिए प्रधानमंत्री को आना पड़ा था, अमित शाह भी वहाँ पे पहुँचे थे, तो बहुत बड़ी रैली हुई थी, तो कहा गया था इतनी बड़ी रैली नहीं हुई, तो जो हम्म कार्यकर्ताओं का बिल्कुल।
बड़ी रैली किसके कारण हुई थी? महंत जी के कारण हुई थी ना। देखिए ऐसा है, बहुत सी कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसी है जहां पर हमारे राष्ट्रीय स्तर के नेता जाकर अपना प्रभुत्व जताते हैं कि हमने बहुत बड़ी रैली कर ली। असल में वो रैली जो होती है वो वहां का जो नेता होता है जिसमें लोगों की आस्था होती है उसके दम पे होती है। और राजनीति में होता है, ये सही है, कायदा है, कोई बुरी बात नहीं है इसमें, क्योंकि अगर लोकल लेवल के लीडर्स जिनसे लोगों को मोहब्बत है,
लेकिन विनोद जी, जो ये कहा जा रहा था इसका दूसरा पहलू ये है कि ये भी कहा जा रहा है कि जो प्रशांत किशोर हैं, जो congress को वहां पर रणनीति को देख रहे हैं, और वो चाहते हैं कि भाई जो सीएम कैंडिडेट हो वो गांधी परिवार का हो।
ये देखिए अभी अभी आप पोस्टर दिखा रहे हैं rahul gandhi का,
जी जी।
नहीं,
ये rahul gandhi की इमेज में इजाफा कर रहा है या उसको घटा रहा है? आप मुझे बताइए, ईमानदारी से बताइएगा। उसकी इमेज में इजाफा नहीं कर रहा। rahul gandhi की इमेज नहीं है, अजय देवगन वाली इमेज नहीं है उसकी। rahul gandhi की इमेज अजय देवगन वाली नहीं है। अगर इसी तरह से
जनरक्षक इस पे कहते हुए दिखाया गया है।
देखिए, जनरक्षक को मसल्स फ्लेक्स नहीं करनी है
हम्म।
ये सर, सर
अब मेरा, मैं इतना कहना चाहूंगा कि आपकी इजाजत से कि rahul gandhi में एक ही गुण मुझे नजर आता है और वो है उनके मसल्स।
अच्छा वाह, तो आप rahul gandhi को
तो मैं निश्चित मैं सोचता हूं कि अगर उसमें कुछ चीज कम नजर आ रही है तो rahul gandhi के बाइसेप्स उससे बड़े होने
ये ये rahul gandhi जी
<laughs> मैं आपको
चाहिए थे।
के बहुत नज-,
बताना चाहता हूं, सुनिए,
वो अगर किसी चीज के लिए बेहद गंभीर और सीरियस हैं तो वो उनके जिम और
rahul gandhi जी के बहुत नजदीक लग रहे हैं।
अच्छा,
एक्सरसाइजिंग और उनका, आ, उनकी physical appearance है।
Beauty lies in the beholder's eye.
जी।
The lack of beauty also lies in the beholder's eye. आप किस दृष्टि से उनको देख रहे हैं, ये आपका अपना ईमान है। मैं उनको दूसरी दृष्टि से देख रहा हूं।
आपका नजरिया है।
rahul gandhi बकौल बकौल आपके वो कभी चैलेंज नहीं लेते और यहां पर मसल दिखा रहे हैं।
हम्म।
ये मसल अगर महंत जी दिखाते तो ज्यादा उन पे लागू होती, क्योंकि ये मसल वो बाकायदा दिखा रहे हैं और उनसे पहले उनके गुरु दिखा रहे थे जो वो डेरे के अध्यक्ष थे।
जी। जी।
तो मेरा ये मानना है कि हम पोस्टर्स की बिना पर राजनीतिक विश्लेषण ना करें, हम यथार्थ के बिना पे राजनीतिक विश्लेषण करें। और ये बात सही है कि एक समय था कि ये देश ने एक ऐसे व्यक्तित्व को वोट डाला 2014 में जो कि शक्तिशाली व्यक्तित्व लगता था, लेकिन शक्ति से देश नहीं चलता, संवेदना से चलता है सर।
जी।
देश संवेदना से चलता है।
हम्म।
देश लोगों की नब्ज पढ़कर, उनकी बुरे वक्तों में उनका हाथ पकड़कर, उनको गले लगाकर चलता है। मसल दिखा के देश नहीं चलता। अजय देवगन देश नहीं चला सकता। अजय देवगन रियलिटी शो चला सकता है, लेकिन वो रियलिटी शो भी नहीं होता, वो फैंटेसी होती है। Politics in India is not fantasy sir.
मैं केवल एक जानकारी,
ये बैटमैन अगर हम,
चलिए शरद प्रधान को लेकर
मैं केवल एक
अगर मे, मेरा ख्याल है,
आते हैं।
जानकारी दे दूं आपको आ, कि योगी आदित्यनाथ जी या कोई भी, मैं भी,
जी।
देख मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता कि यहाँ इस डिस्कशन में नहीं है, मैंने
ए, ए, एक मिनट, नहीं नहीं नहीं
नहीं है, नहीं।
जान के नाम नहीं लिया उनका, मैं उनकी इज्जत करता हूं एक, क्योंकि वो अपने क्षेत्र के मठाधीश हैं भाई, बार बार जीतते हैं, मुझे जो इज्जत करनी पड़ेगी लोगों के मैंडेट की उनके लिए, उनके पक्ष में।
नहीं नहीं मैं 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 केवल मैं, मैं केवल आपको भारतीय जनता पार्टी के किस तरह से चलती है उसके बारे में बताना चाह रहा हूं।
लेकिन, लेकिन
चाहे योगी आदित्यनाथ जी हों, चाहे मैं हूं, चाहे कोई भी पुराने कार्यकर्ता हूं बीजेपी के, हम किसी अध्यक्ष को लेके पार्टी में नहीं हैं, हम एक विचार को लेके पार्टी में हैं और उस विचार से बंधे हुए हैं योगी आदित्यनाथ जी। अपने काम करने में कई दफा ऐसा महसूस होता है कि जो मुझे मिलना चाहिए था मुझे नहीं मिल पाया, मेरे संगठन ने मुझे महत्व नहीं दिया, मुझे भी लगता है, बहुत लोगों को लगता है, अधिकतर ज्यादातर कार्यकर्ताओं को यही महसूस होता है।
भारतेंदु जी,
और,
वैचारिक तौर
आपको,
और हमारी
पे
आपको
लोकतांत्रिक पार्टी है, इसमें ऐसा भाव आना भी स्वाभाविक है और ऐसे भाव को वरिष्ठ नेता आपके पास बैठ के आपको समझाएं और पुनः आपको अपने विचार के काम में निष्ठा से लग जाएं, यह भी स्वाभाविक है।
सर एक बात बताऊं आपको,
और इसी तरह से योगी आदित्यनाथ जी भी लगे हुए हैं और अनेकों लाखों करोड़ों कार्यकर्ता बीजेपी के
योगी जी,
चल
इसी भावना से लगे हुए हैं।
योगी जी एक
शर
कोई भी अध्यक्ष बने, इससे भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता को कोई अंतर नहीं पड़ता।
आप सर ये आप बात, बात कह चुके हैं, आप उसको दोहरा रहे हैं, लेकिन फिर भी अच्छी बात है आप दोहरा रहे हैं क्योंकि इसको आप एम्फसाइज करना चाहते हैं। लेकिन एक बात मैं एम्फसाइज करना चाहता हूँ, योगी जी के साथ एक प्रोग्राम में था, जिसमें मैं जज था। अजी वो भी फैंटेसी थी। तो उन्होंने बहुत सी बातें कही, उन पे बहुत से पेने सवाल उनको, उन पे ठोके गए।
दागे गए जी।
तो आखिर में मैंने कहा, योगी जी, आपका व्यक्तित्व इतना सुंदर है, आप जिस तरह से मुस्कुराते हैं उससे ऐसा लगता है कि आप में कोई रोष नहीं है, आप में कोई द्वेष नहीं है, आप में कोई गुस्सा नहीं है। लेकिन जब आपके भाषण मैं सुनता हूं तो सब कुछ इतना अग्रसर होता है कि मैं थोड़ा सा ठिठक जाता हूं और मैं परेशान हो जाता हूं कि ये सब क्या हो रहा है। मैं आपको एक बात बता दूं, rahul gandhi में और योगी आदित्यनाथ में सिर्फ एक ही चीज कॉमन है, उनकी मुस्कुराहट, बस, उसके बियॉन्ड कुछ नहीं है। और गोरखपुर में ये पोस्टर लगना, इससे बड़ा अपवाद, राजनीतिक अपवाद मैं नहीं समझता कोई हो सकता है। ये पोस्टर को मैं रिजेक्ट करता हूं अपने पॉलिटिकल एक्सपीरियंस के बेसिस पर। ये, ये, ये पोस्टर किसी इंपोस्टर ने लगाया है।
पुनिया जी देख लिए आपने कि जी रिजेक्ट करते हैं, ये ये भाव congress की तरफ से नहीं आ रहा है, congress से ना हाँ कहता बन रहा है या ना। अब शरद प्रधान की लाइन हमें ठीक से मिल गई।
नहीं नहीं, हमने तो कहा
शरद जी, शरद जी आप
बड़ी देर से इंतजार कर रहा हूँ,
नहीं, मैंने तो कहा, मैंने तो मैंने तो स्पष्ट रूप से कहा कि
जी
बड़ी देर से इंतजार कर रहा हूँ।
ये कार्यकर्ता आपस में लगाते रहते हैं,
मैं सोच रहा था कि
ठीक,
इसमें congress पार्टी का कोई लेना देना नहीं है, ना congress पार्टी का समर्थन है, ना उनकी तरफ से लगाया गया।
बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही।
और जहां तक भारतीय जनता पार्टी के हमारे साथी बार बार ये कह रहे हैं कि rahul gandhi जिम्मेवारी से भाग रहे हैं, ये किस आधार पर कह रहे हैं? आज rahul gandhi एक ऐसे शख्स हैं जो मजदूरों के पास, किसानों के पास दिन दिन भर गर्मी में, धूप में जा जाके वो मिल रहे हैं, जा रहे हैं, मिल रहे हैं। तो कौन ऐसे नेता है जो जनता के बीच में है, जो जमीनी हकीकत से वाकिफ है, और उनके ऊपर आप इस तरह से लांछन है। आप योगी आदित्यनाथ जी को महिमा मंडित करिए, अपने प्रधानमंत्री की महिमा मंडित करिए, लेकिन इस तरह से हमारे राष्ट्रीय नेता, पार्टी के उपाध्यक्ष, उसके बारे में इस तरह के भाव प्रकट करना जो कि बिल्कुल उसका कोई संदर्भ नहीं है, वो ये करना मैं समझता हूं कि किसी तरह मुनासिब नहीं।
चलिए राष्ट्रीय नेता को आप पोस्टर से ना कनेक्ट करें, लेकिन जो congress की तरफ से आधिकारिक तौर पर जो रणनीति संभाल रहे हैं उनकी एक तरह से सोच सामने आई थी कि शायद गांधी परिवार से कोई सीएम कैंडिडेट हो।
किसी
बहरहाल उस पे आगे बढ़ने से पहले
देखिए, देखिए ये पूरी तरह, ये पूरी तरह से गलत है, पूरी तरह से गलत है।
अच्छा हाँ
उसका जवाब हमारे पार्टी के द्वारा दिया जा चुका है, rahul gandhi जी के द्वारा स्वयं दिया जा चुका है, और उसके बाद तो ये विवाद और चर्चा बंद हो जानी चाहिए।
ठीक है शरद ठीक हाँ
कोई भी किसी तरह के, वो राष्ट्रीय नेता है, वो प्रधानमंत्री के दावेदार हैं, और उस तरह से आप कह रहे हैं कि जी जी
ठीक है, चलिए सर शरद जी को भी ले लेते हैं। शरद जी, शरद जी आप कैसे देख रहे हैं भाई इस पोस्टर को?
चलो हाँ
जी
<clears throat> भाई ऐसा है कि जहाँ तक poster का सवाल है निधि <clears throat> मैं फुल्ली एग्री करता हूँ जो विनोद भाई ने कहा, पूनिया जी ने कहा, अन्य वक्ताओं ने कहा। और लेकिन <clears throat> मुझे ऐसा लगने लगा कि हम rahul gandhi के बजाय योगी आदित्यनाथ को डिस्कस करने आए हैं, जो शायद ऑब्जेक्टिव नहीं था इस प्रोग्राम का।
बिल्कुल।
खैर तो क्योंकि गोरखपुर में महज गोरखपुर में poster लग जाता है तो उस पर हम योगी आदित्यनाथ की पॉलिटिक्स डिस्कस करने लगते हैं, मुझे उसकी रेलेवेंस समझ में नहीं आई, क्योंकि ये सिंबॉलिक हो सकता है। किसी ने, किसी भी पार्टी कार्यकर्ता ने अपना लगा दिया, चाहे वो गोरखपुर में लगाता, चाहे देवरिया में लगाता, चाहे मेरठ में लगाता। पॉइंट ये था कि क्या rahul gandhi इसकी लीडरशिप इस बार उनका फेस दिखा करके वोट लिए जाएँगे? ये कोई नई बात नहीं है। rahul gandhi के नाम पर पूरे देश में वोट लेने का प्रयास किया गया है पहले भी। इस इलेक्शन में जो प्रशांत किशोर वाली बात है कि उन्होंने ये सजेस्ट किया कि क्योंकि जब वो यहाँ लखनऊ आए थे हाल में, दो ट्रिप्स लगा चुके हैं, तो पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उनसे सवाल पूछा कि हमारी पार्टी के पास क्या कोई ऐसा फेस है जिसको हम चीफ मिनिस्टरियल कैंडिडेट दिखला करके जनता के पास जा सकते हैं, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी अपना एक कैंडिडेट इस तरीके का दिखा रही जो मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं।
जी।
उसमें ये बात आई। और देखिए, जहाँ तक प्रियंका का सवाल है, कई दफे बात उठाई जा चुकी है। इलाहाबाद में कई बार इस तरीके के posters लग चुके हैं कि प्रियंका गांधी को पॉलिटिक्स में आना चाहिए, प्रियंका गांधी को यहाँ से लड़ना चाहिए।
हम्म। जी।
ये जो सवाल है कि आइदर राहुल और प्रियंका या शीला दीक्षित, ये बात उठाई गई थी। अब ये फॉर टेक्निकल रीजंस, ये जिस तरह हर पॉलिटिकल पार्टी डिनाई करती है, वो पूनिया साहब ने ठीक का डिनाइल कर दिया, वो तो सभी करते हैं।
तो आप ये कह रहे हैं उठाई गई थी, ये तो आप कह रहे हैं इस तरह की बात सामने आई थी।
जो, जो सुनिए, मैं, मैं ये, ये मैं कहना चाहा, बिल्कुल बात आई थी।
हम्म।
ये, ये निधि, इसमें पॉइंट ये है कि क्योंकि congress पार्टी की स्थिति बहुत खराब है, सत्ताईस साल से वो आउट ऑफ पावर है, आपस में इतनी एक दूसरे से लड़ाइयाँ हैं, इनफाइटिंग इतनी ज्यादा है यूपी में, हर आदमी अपना एक पावर सेंटर बना हुआ है और हर आदमी अपने आप को मुख्यमंत्री ही समझता है, चाहे वो पावर में ना भी रहे हों। तो उसमें एक ऐसा फेस की जेन्युइनली जरूरत है जो यूनाइट कर सके इस डिवाइडेड पार्टी को, रिवाइव करने के लिए एक ऐसा चेहरा चाहिए, एक ऐसी शख्सियत चाहिए, और वो congress पार्टी में फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली सिर्फ गांधी फैमिली में ही है, जिसके वो एक पिवट की तरह काम करता है गांधी फैमिली, और वही इनको यूनाइट कर सकती है। इसलिए ये जाहिर है कि उनका नाम, अब ये बात अलग है कि congress पार्टी में ये कल्चर है और चला आ रहा है, डायनेस्टिक पॉलिटिक्स इस देश में इतनी ज्यादा हो गई है कि गांधी फैमिली का जो भी होगा
पुनिया जी, इतने
देखिए साहब,
वो सबसे पहला कदम
सालों की उसमें,
चुनाव, मैं, मैं एक मिनट,
रखेगा तो प्रधानमंत्री की कुर्सी पर रखेगा, प्रधानमंत्री के अलावा और कुछ नहीं बनेगा।
हम्म।
मुझे खुद निधि मालूम है 2012 में जब दिग्विजय, मुझे प्लीज बोलने दीजिए साहब, आप
शरद प्रधान जी,
जी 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 जी
लोग बहुत देर बोल चुके हैं, मुझे बड़ी मुश्किल से मौका मिला है। तो मैं ये इतना कहना बताना चाह रहा हूं कि 2012 में दिग्विजय सिंह साहब के साथ मेरी बातचीत हो रही थी, इनफॉर्मल बात, तो उसमें मैंने उनसे कहा कि आप लोग क्यों नहीं राजीव rahul gandhi को यूपी का चीफ मिनिस्टर प्रोजेक्ट करते हैं, आपकी पार्टी की का, कायाकल्प हो सकता है।
तो वो इतने हॉरिफाइड हो गए, मतलब उन्हें गुस्सा भी आया, उन्हें ऐसा लगा कि मैंने कोई उनको बहुत बुरी बात गाली दे दिया, कुछ कह दिया। कहने लगे what are you saying, this can not happen. तो वो जो है वो congress में कल्चर ही हो गया कि गांधी फैमिली का कोई भी शख्स है वो सीधे प्रधानमंत्री बनना चाहिए। और मिस्त्री साहब ने आज कह दिया, उन्होंने तो प्रियंका और राहुल दोनों को, अब दोनों को कौन कौन सा टाइम देंगे ये नहीं समझ में आया कि पहले कौन बनेगा बाद में कौन बनेगा प्रधानमंत्री। <laughs> लेकिन ये फैक्ट है कि अगर पार्टी की लीडरशिप, कैंपेन की लीडरशिप अगर प्रियंका गांधी जैसी शख्सियत को दी जाती है, राहुल तो नहीं आए तो करेंगे, तो फर्क पड़ सकता है। congress को पावर में ना आए लेकिन congress प्लेयर की प्लेयर बन सकती है। congress की जो आज की स्थिति है
एक
लेकिन पुनिया जी,
उससे
मिनट एक मिनट।
अगर उस शख्सियत, वो नाम चाहे राहुल प्रियंका का आगे कर दिया गया और फिर भी बुरी तरह congress हार गई, तो वो बीड़ा कौन उठाएगा, वो बोझ?
कहीं बेहतर कर सकती है। लोगों में डिसइल्यूजनमेंट है,
पुनिया
वो नहीं बर्दाश्त होगा। उसके लिए शीला दीक्षित वाला कार्ड जो है
मैं मैं केवल
जी हाँ
वो प्ले हो सकता है। उसके लिए शीला दीक्षित कि प्रियंका कैंपेन चलाएं
मैं
हाँ
और प्रिया और शीला दीक्षित, क्योंकि उनकी एक अच्छी रेपुटेशन रही है as a chief minister of Delhi, क्योंकि congress के पास कोई ऐसा फेस नहीं है जो लार्जर उसमें
बिल्कुल, इसी इसी पे शरद जी आपके
पूनिया जी
दिखलाया जा सकता है जिसके नाम पे वोट।
इसी पॉइंट पे बात करूंगी पुनिया जी से, लेकिन आप काफी देर से कुछ कह रहे हैं। भारतेंदु जी।
पूनिया जी हमारे मुख्य सचिव रहे हैं Uttar Pradesh में और इनका बहुत अनुभव है। आ, तो मैं आप ही के प्रश्न के साथ एक और प्रश्न जोड़ना चाहूंगा कि क्या Uttar Pradesh की जनता दिल्ली के मुख्यमंत्री को स्वीकार लेगी?
प्रमुख सचिव थे साहब, मुख्य सचिव
ये शीला दीक्षित का जो नाम सुझाया है प्रशांत किशोर जी ने, आ, क्या क्या ये जो ए, एक मिनट।
दिल्ली की नहीं है साहब, आप भूल रहे हैं, वो यूपी से पहला इलेक्शन लड़ी है, अपनी जिंदगी का पहला इलेक्शन उन्होंने कन्नौज से लड़ा था।